This is Geetu Mirpurir from Divine Tush Healing Academy. Divine Tush Healing Academy में Numerology की Classes Connect होते हैं और आप ये Classes online भी सिख सकते हैं. ये Video बन रहा है Ruling No. 8 के लिए. उन्हें क्या Diwali में Gift देना चाहिए? Ruling No. 8 वाले जो लोग हैं, उनका डीटो बर्त होता है 8, 17 और 26. आपको आपके लाइस में शनी का एनरजी बढ़ाना होता है और आपको सूर्य का एनरजी कम करना होता है. तो सूर्य के एनरजी को कम करने के लिए बेस्ट है अगर आप दिवाली पर सूर्य से Connected चीजें Gift करते हैं. जैसे आप देख सकते हallahi हम पर ये टोबर का प्रतिमा है सूरे का वो आप you gift कर सकते हैं और जिसको भी आप gift कर रहे हैं उनAY सजेस्थ कर सकते है कि ईनको घर के east direction में लगाना है. और सूर्य से Connected चीजें कोई भी golden color की showpieces आप गिफ्ट कर सकते हैं. आप यहां पर देख सकते हैं, जिसे मरलिन ट्रिनिटी हैं, या फिर ये बर्द्स हैं, और बेल हैं, और कॉपर से कनेक्टिव चीजें भी अगर आप गिफ्ट करते हैं, कॉपर की वाटर बॉटल तो वो आपके लिए अच्छा है, और आप येलो कलर के क्रिस्टिल बॉल्स, या फिर जैम्स जैसे रूबी है, वो सूर्य से कनेक्टिव है, तो जितना सूर्य के एनरजी को कम करते हैं, उतना आपका लाइफ में क्लैशिस कम होते हैं, आपका नाम खराब नहीं होता है, और आपको गोवर्मेंट से पेवर्स मिलते हैं, आपके लाइफ में जितना सूर आपको याद रखना है कान्से प्लानेट का एनरजी आपको बढ़ाना है, किसी से भी गोल्डिन कलर, रूबी आपको गिफ्ट में नहीं लेना है और आपको यलो कलर का स्वीट वगरा किसी से नहीं लेना है, तैंक यू